यह Max and Whey Protein को लेके मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इसके Unboxing करी थी और सारी डिटेल्स आप लोग के साथ शेयर करी थी और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूँगा कि क्या आपको यह Max and Whey Protein असल में खरीदना चाहिए या नही कैसे हो आप लोग चली वीडियो को शुरू करते हैं सो यह है Max and Whey Protein में एक बारी पास से दिखायता हूँ आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है यह हो सकता है आपको light के वे से clear नहीं दिख रहा होगा इसलिए मैं बगल में एक photograph आप लोग के साथ शेयर कर देता हू जिससे आपको सुन में आदेगा मैं कौन से वे प्रोटीन के बारे में बात कर रहा हूँ सो यह है Max and Whey Protein फ्रंट साइट पर इसमें में में इसमें मिलता है 24 ग्राम क्यालरीज इसमें मिलती है पर सर्विंग में 125 BCS में मिलता है 5 ग्राम पर सर्विंग और Glutamine इसमें पर सर् 23 ग्राम का है जैसा कि मैंने कहा समय आपको एनर्जी मिलेगी पर सर्विंग में कैलरीज 125 ग्रोटीन मिलेगा 24 ग्राम टोटल कारभाइड मिलेंगे 4 ग्राम पर सर्विंग भाकी कोलेस्ट्रॉल पोतेशियम सोडियम और कैल्शियम यह सारी चीज़े इसमें में चीज़े और फ्लेवर है यह चोको बाउंटी फ्लेवर अब बात करते हैं कि क्या आपको यह Max and Whey protein असल में खरीदना चाहिए या नहीं सो मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह Max and Whey protein मेरे को खरीदे वे काफी टाइम हो चुका है और मैंने इसको जितनी बार भी post workout यूज़ करा है तो मेरे को यह protein ठीक लगा है फ्लेवर वाइज यह काफी टेस्टी है और results वाइज अगर मैं बताऊं muscle recovery को लेके तो muscle recovery मेरे को उसमें feel हुई है कि मेरी muscles recover हो जाती है exercise करने के बाद हमारी muscles में soreness feel होती है soreness होने का मतलब बदन तूटा हुआ as a feel होता है तो जब भी मैंने इस protein को लिया है तो मेरे को recovery महसूस हुई है मैं दिन में सिर्फ इसको एक बार ही use करता था पोस्ट वर्काउट और उसके इलावा मैंने अपनी diet पर ध्यान दिया था so मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं इस पर dependent था मैं अपनी diet को भी follow कर रहा था साथ ही साथ so वैसे इसमें mention कर रहा है कि इसमें 24 gram protein है per serving वो तो lap test करके पता चलेगा कि proper protein कितना निकलता है per scoop में मैं एक time पर वैसे इसके डेड़ से दो scoop लेता था तो उसके मताबिक मेरे को ठीक लगाई है मैं यह नहीं कहूँगा कि इसके results पता नहीं चलेंगे आपको पता चलेगा अगर आप muscle recovery expect कर रहे हैं एक प्रोटीन से तो उसके मुताबिक यह protein ठीक है इस ताइम पर इंपोर्टेट ब्रेंड्स के सारे protein बहुत ज़्यादा महंगे हो रखें तो इस वज़े से मैंने इस protein को ट्राइब करके देखा था अगर आप इसकी packaging को देखोगे तो उनने scan code वगेरा दिया है जिसको scan करके हम इनकी company की website पर चले जाते हैं और product को authenticate कर लेते हैं तो अगर आपको एक बारी use करके देखना है तो आप इसको जरूर use करके देख सकते हैं प्रोटीन की guarantee मैं नहीं ले रहा हूं कि इसमें पर स्कूप 24 ग्राम प्रोटीन मिल रहा है या नहीं मैंने तो ज्यादा quantity में यूज कर रहा है पर स्कूप में तो उस मताबिक मैं को ठीक लगा है बाकी अगर आपको उसकी unboxing वगरा देखनी है इसकी details देखनी है कि इसकी mixability वगरा कैसी है तो आप last video देख सकते हो मैंने जे उसके उपर बनाई थी उसमें मैंने इसकी unboxing भी करी है साथ ही साथ जो उसका अंदर से whey protein है उसको shaker में mix भी करके दिखाया है और आपको पूरी detail में सन में आ दाएगा कि इसकी mixability कैसी है वीडियो को end करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि ये कोई promotional वीडियो नहीं है मैं इस product का कोई promotion नहीं कर रहा हूँ ये मैंने अपने लिए personal खरीदा था और मैं इसको try करके देखना चाहता था तो उस मताबिक मैं को protein ठीक लगा है बाकी इसमे 69 servings मिल रही है मतला अगर दिन में दो बारी भी इसको use किया जाए तब भी ये एक महीने से उपर चल जाएगा बाकी जिल लोग को weight gain करना है तो वो इसको try करके देख सकते हैं आज की इस video में इस max and whey protein को लेके इतना ही और आपको इसके results होगेरा कैसे लगे है तो आज की इस video में max and whey protein को लेके इतना ही मिलेंगा अगली video में किसी नए topic के साथ thank you for watching